Hello everyone, welcome to A S physics 19। इस वीडियो पे हम dual nature of matter and radiations के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं जो अपने पास बेस्ड रहेंगे AIIMS NURSING/PARAMEDICAL एग्जाम्स के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट अपने पास दिया है, if a light wave of wavelength 4950 angstrom is viewed as a continuous flow of photons, what is the energy of each photon in electron volt. ठीक है, आपके पास एनर्जी बताना है ईच फोटोन का। तो अपने पास फॉर्मूला होता है एनर्जी ऑफ फोटोन का, E is equal to H frequency, और क्वेश्चन पे लैम्डा गिवन दिया है तो फ्रीक्वेंसी को चेंज करना पड़ेगा लैम्डा के फॉर्म में। तो लैम्डा अपने पास होता है सी अपॉन फ्रीक्वेंसी, देन यहाँ से फ्रीक्वेंसी बनेगा आपके पास सी अपॉन लैम्डा। तो अपने पास एनर्जी का फॉर्मूला जाएगा ई इज इक्वल टू है एच सी अपॉन लैम्डा। ठीक है, अब यहाँ पे जो एनर्जी की वैल्यू रहेगी, एच है प्लांक कांस्टेंट, उसकी वैल्यू होती है six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, और स्पीड ऑफ लाइट है थ्री इंटू टेन की पावर एट, अपॉन पे पास लैम्डा दिया है four nine five zero into ten की पावर माइनस टेन। ठीक है, मैंने एंगस्ट्रॉम को चेंज कर दिया है टेन की पावर माइनस टेन। ठीक है, अब इसको सॉल्यूशन करना है इसका, तो आपके पास हम इसको लेके चल रहे हैं अप्रोक्स में चीज़ें। ठीक है, तो सिक्स पॉइंट सिक्स को सिक्स लेके चल रहे हैं, इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर है, इंटू थ्री इंटू टेन की पावर एट, अपॉन पे इसका टेन की पावर प्लस टेन ऊपर जा रहा है, और इसको अपने पास में फाइव थाउजेंड लेके चल रहा हूँ, फाइव थाउजेंड। ठीक है, तो आपके पास से आ जाएगा ई इज इक्वल टू है सिक्स थ्री जा एटीन इंटू टेन की पावर है आपके पास एटीन और थर्टी फोर अपने पास थर्टी फोर और एटीन माइनस का है। ठीक है, तो आपके पास आएगा फोर्टीन है, ये सिक्स और ये एटीन आ जाएगा। ठीक है, टेन के पावर अपने पास बनेगा माइनस एटीन और इसके थ्री ऊपर जा रहे हैं तो बनेगा माइनस थ्री अपॉन पे है फाइव, तो फाइव थ्री जा फिर पास फिफ्टीन है, पॉइंट अपने पास रहेगा फाइव ये सिक्स जा। ठीक है, तो एनर्जी अपने पास आ रही है three point six into ten की पावर बनेगा आपके पास माइनस ट्वेंटी वन। ठीक है, चूँकि एनर्जी किस में आ रही है, जूल में आ रही है, इसको मुझे कन्वर्ट करना है कि इसमें अपने पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो अपने पास जो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट रहता है वो होता है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन जूल। तो यहाँ पे जूल को कन्वर्ट करना है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो एनर्जी आपके पास आ जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी वन अपॉन पे है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। तो आपके पास सिक्सटीन टू जा रहते हैं थर्टी टू, तो टू पॉइंट समथिंग आंसर आ रहा है आपके पास। ठीक है, तो आपके पास ऑप्शन बी रहने वाला है सही। ठीक है, अप्रॉक्स में चीज़ें चेक करें अपने पास, यहाँ मैंने सिक्स पॉइंट सिक्स को सिक्स मान लिया है, इसको आपके पास फाइव थाउजेंड मान सकते हैं। ठीक है, तो आपके पास आंसर आएगा टू पॉइंट फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट के अप्रॉक्स। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है the threshold frequency of a material is two into ten की power fourteen hertz, what is the work function, ठीक है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी गिवन दिया, वर्क फंक्शन बताना है, तो आपके पास वर्क फंक्शन का फॉर्मूला है W equal to H frequency naught, ठीक है। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी गिवन दिया आपके पास, ये भी आपके पास न्यू नॉट गिवन दिया, ठीक है। तो डब्ल्यू उन पास आएगा, एच है फिर से Planck constant six point six into ten की पावर माइनस थर्टी फोर, और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दिया आपके पास टू इंटू टेन की पावर फोर्टीन, ठीक है। वापस चीज़ अप्रोक्स में चेक करें, इसको सिक्स मान के चले, सिक्स टू जा ट्वेल्व आ जाएगा, ट्वेल्व इंटू टेन की पावर आपके पास बनेगा ये माइनस ट्वेंटी, ठीक है। और आंसर किसमें आ रहा है, जूल में आ रहा है, और कोई ऑप्शन दिया आपके पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो चेंज करना पड़ेगा, तो आपके पास बनेगा ट्वेल्व इंटू है टेन की पावर माइनस ट्वेंटी अपॉन पे चल रहा है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, तो सिक्सटीन मेरे पास जीरो पॉइंट आंसर आ रहा है, जीरो पॉइंट, ठीक है, एक सौ बीस आपके पास बने ट्वेल्व है, एक सौ बीस और है सोलह, ठीक है। तो फोर फोर जा सिक्सटीन है, फोर थ्री जा ट्वेल्व है, थर्टी, तो फोर कितने जा फोर सेवन जा थर्टी टू, ठीक है। तो आपके पास अप्रोक्सीमेट आंसर मैंने लिया तो आंसर बनेगा जीरो पॉइंट एट के समथिंग, क्योंकि मैंने यहाँ पे इसको सिक्स पॉइंट सिक्स की जगह सिक्स माना हुआ है, ठीक है। तो आपके पास आंसर ट्वेल्व मेरा चल रहा है, तो सेवन अप्रोक्स आंसर आ रहा है, ठीक है। तो आपके पास रहेगा जीरो पॉइंट एट की अप्रोक्स आंसर, ठीक है। पॉइंट शफल करेंगे अपने पास पीछे को, देन आंसर आएगा जीरो पॉइंट एट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है calculate the momentum of a photon having frequency given दिया, ठीक है। तो आपके पास फोटोन का फॉर्मूला होता है P is equal to H upon lambda. अभी लैम्डा मैंने बताया था, लैम्डा होता है सी और ये फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ पुट कर देंगे वैल्यू, तो एच है, लैम्डा है सी और फ्रीक्वेंसी आएगा अपने पास ऊपर। देन पी आपके पास एच की वैल्यू है सिक्स पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, फ्रीक्वेंसी दिया है फाइव इंटू टेन की पावर थर्टीन, सी की वैल्यू है थ्री इंटू टेन की पावर एट, ठीक है। तो आपके पास बनेगा थ्री टू या सिक्स है टू पॉइंट टू और फाइव इसको अप्रॉक्स में लेके चल रहे हैं वापस, ठीक है। तो आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी टू है, ले लेते हैं, फाइव टू जा टेन है, फाइव टू जा टेन एक सौ दस आ जाएगा, ठीक है। तो one eleven point zero into ten की पावर है थर्टी फोर और थर्टीन है ट्वेंटी वन, ठीक है, माइनस ट्वेंटी वन और टेन की पावर माइनस एट, तो आपके पास से बनेगा इलेवन पॉइंट जीरो इंटू है माइनस ट्वेंटी नाइन, ठीक है, माइनस ट्वेंटी नाइन तो आपके पास एक पॉइंट पीछे शफल कर देंगे तो आपके पास आ जाएगा one point one into ten की पावर माइनस ट्वेंटी एट। तो ऑप्शन रहेगा ऑप्शन डी इसका सही, ठीक है, वन पॉइंट वन टेन की power minus twenty eight. Next question दिया है, calculate the work function of a metal in electron volt if its threshold wavelength is, ठीक है, six eight zero zero angstrom given दिया है। तो वर्क फंक्शन का अपने पास फॉर्मूला था W equal to H frequency naught, वापस चेंज करेंगे फ्रीक्वेंसी को तो आपके पास ये बन जाएगा लैम्डा होता है C upon frequency, threshold lambda तो lambda naught frequency naught, then आपके पास फ्रीक्वेंसी नॉट आ जाएगा सी अपॉन लैम्डा नॉट, ठीक है, फ्रीक्वेंसी नॉट। तो यहाँ पुट कर देंगे एच है सी अपॉन लैम्डा नॉट, और एच क्वेश्चन में दिया है अर्ग्स में अपने पास और ऑप्शन दिए है इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, तो आप इसको जूल पे ले सकते हो एनर्जी को, ठीक है। तो बनेगा six point six ten power minus thirty four, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एंगस्ट्रॉम में दिया, इसको चेंज कर देंगे, इसको भी चेंज कर देंगे अपने पास, तो रहेगा six point six ten power minus thirty four, speed of light है थ्री इंटू टेन की पावर एट, थ्रेशोल्ड लैम्डा दिया है अपने पास सिक्स एट जीरो जीरो एंगस्ट्रॉम, तो आपके पास टेन की पावर माइनस टेन, ठीक है। देन आ जाएगा इसको अप्रोक्सीमेटली लेकर चल रहे वापस, तो सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर है, थ्री इंटू टेन की पावर एट, नीचे अपने पास है सिक्स एट जीरो जीरो टेन की पावर माइनस टेन ऊपर जाने पर प्लस टेन, तो आपके पास आ जाएगा सिक्स थ्री जा एटीन है इंटू टेन की पावर है आपके पास ये माइनस थर्टी फोर और एट आ जाएगा, माइनस थर्टी फोर और एट आ जाएगा, ये सिक्स है ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, माइनस ट्वेंटी सिक्स और टेन की पावर टू ऊपर जा रहा है माइनस टू, इसका सिक्सटी एट, ठीक है, तो आपका नीचे सिक्सटी एट है, इसको सॉल्व कर देंगे अपने पास तो आ जाएगा टू थ्री जा टू थ्री जा सिक्स है, टू फोर जा एट है, टू नाइन जा एटीन, देन बनेगा आपके पास थर्टी फोर से ही सॉल्व करें, ठीक है, तो आपके पास बनेगा थर्टी फोर बन जाए और यहाँ पर डलेगा डलेगा आपके पास से जीरो पॉइंट नाइन्टी, तो आपके पास बनेगा टू से जा रहा है तो जीरो पॉइंट टू ही लेके चल रहा हूँ मैं, ठीक है, तो आपके पास से रहेगा zero point two into ten की पावर है माइनस ट्वेंटी एट। ये आंसर मेरे पास आया है किस पे, ये आंसर अपने पास जूल पे है, इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में करने के लिए आपके पास इसको डिवाइड कर देंगे अपने पास ये है जीरो पॉइंट टू टेन की पावर माइनस ट्वेंटी एट अपॉन है वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, तो आपके पास से टू है तो आपके पास से जाएगा वन से जा रहा है, ठीक है, बट यहाँ पे दो ऑप्शन दिए one point two two one point eight है, तो चेक कर लेते हैं पहले आपके पास ये है टू पॉइंट सिक्सटीन है, तो आपके पास ये जीरो पॉइंट है जीरो वन से जाने वाला है, तो फोर है अपने पास बैलेंस, देन जीरो तो सिक्सटीन आपके पास सिक्सटीन टू या थर्टी टू है, तो आपके पास बनेगा ये वन पॉइंट टू के अप्रोक्स चल रहा है, तो ऑप्शन रहेगा आपके पास वन पॉइंट टू अपने पास आ रहा है, ठीक है। ऑप्शन में वन पॉइंट टू भी है और one point eight seven eight, one point eight two five भी, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे एक्यूरेट वैल्यू आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे जीरो पॉइंट टू है तो इसको अगर हम और सॉल्व करते हैं तो आपके पास बनेगा जीरो पॉइंट टू नाइन के अप्रोक्स, ठीक है, जीरो पॉइंट टू नाइन के अप्रोक्स, ठीक है। देन चेक करेंगे आपके पास टू नाइन है यहाँ पर, ठीक है, तो वन से जाएगा अपने पास ये, देन बैलेंस बच रहा है ट्वेंटी नाइन अपॉन है सिक्सटीन, थ्री और ये थर्टीन, ठीक है, तो जीरो डलेगा तो आपके पास बना है वन पॉइंट एट से, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे पास पास है तो आपको पूरी वैल्यूज़ लेना पड़ेगा इस पॉइंट पे जब आप सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके पास बनेगा वन पॉइंट एट टू फाइव रहेगा इसका आंसर, ठीक है, one point eight two five. Next question अपने पास दिया है calculate the de Broglie wavelength for electron moving with speed दिया है, ठीक है। देन लैम्डा अपने पास पूछा है, लैम्डा होता है H upon M V, H हमको मालूम है six point six ten power minus thirty four, mass of electron होता है नाइन पॉइंट वन इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी वन और स्पीड दिया है सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव। तो आपके पास आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स इंटू टेन की power minus thirty four into ten की power plus thirty one into ten की पावर माइनस फाइव, ठीक है। अपॉन पर जाएगा आपके पास नाइन पॉइंट वन इंटू सिक्स, ठीक है, तो सिक्स से बनेगा ये वन पॉइंट वन है और पावर्स बनेगी आपके पास minus thirty four minus five है तो थर्टी नाइन आएगा माइनस का, देन आपके पास थर्टी वन है तो आपके पास एट बचेगा बैलेंस, ठीक है। तो अपने पास ये है eleven, eleven upon ninety one, point से पॉइंट कट कर रहा है, इंटू टेन की पावर है आपके पास ये माइनस एट, देन इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपके पास ये आएगा नाइन्टी वन और इलेवन चल रहा है, ठीक है, तो बनेगा जीरो पॉइंट है, यहाँ पे डलेगा जीरो, देन आपके पास वन से जा रहा है, ठीक है, देन बैलेंस बन रहा है, बैलेंस है नाइन्टी वन, तो आपके पास बचेगा ये टेन है आपके पास ये वन, देन आपके पास ये वन, ठीक है, मतलब आपके पास ये चल रहा है टू ट्वेंटी वन को चल रहा है, ठीक है, ट्वेंटी वन है, देन आपके पास ये बचेगा फिर से जीरो डलेगा आपके पास तो उस पर नाइन्टी वन टू जाने वाला है, ठीक है। तो ज़ीरो पॉइंट वन टू चल रहा है हमारा कुछ, zero point one two ten की पावर है माइनस एट, ठीक है। पॉइंट्स को शफल कर देंगे वापस, देन आंसर होगा ट्वेल्व पॉइंट टू, ठीक है, ट्वेल्व पॉइंट वन टू आंसर रहेगा, twelve point one two into ten की पावर माइनस टेन, ठीक है। बट यहाँ पे ट्वेल्व पावर्स नहीं दिया है तो आपके पास ट्वेल्व पॉइंट वन टू रहेगा आंसर, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, the de Broglie wavelength of particle of kinetic energy k is lambda, what would be the wavelength of the particle if the kinetic energy were k upon four, ठीक है। तो आपके पास फॉर्मूला जो रहता है लैम्डा का काइनेटिक एनर्जी के साथ वो है lambda equal to h upon two m E, ठीक है। आपके पास यहाँ पे एनर्जी जो है काइनेटिक एनर्जी तो आपके पास आएगा लैम्डा इक्वल टू एच है टू एम के, ठीक है, अंडर रूट में ये इक्वेशन फर्स्ट है। देन उसने कहा पास अगर एनर्जी अपने पास के अपॉन फोर हो जाएगी तो लैम्डा अपने पास होगा, लैम्डा है h upon two m k upon four under root पे है, ठीक है। देन एक पास बन जाएगा फोर अपने पास अंडर रूट में तो आपके पास टू बाहर जाएगा और ऊपर ऊपर, ठीक है, तो टू है एंड बचेगा एच अपॉन है टू एम के, ये रहेगा आपके पास अंडर रूट में, ठीक है। और आपके पास इक्वेशन फर्स्ट पे h upon two m k चल रहा था, तो आपके पास बनेगा टू लैम्डा के बराबर, ठीक है। जो नया अपने पास लैम्डा डैश आने वाला आपके पास वो रहेगा टू लैम्डा के बराबर, तो आपके पास ऑप्शन रहेगा ऑप्शन ए सही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, an electron and proton are moving with the same speed which will have more wavelength, ठीक है। वेवलेंथ किसकी ज़्यादा रहेगी वो बताना है अपने पास, ठीक है। तो लैम्डा अपने पास होता है एच अपॉन एम वी, ठीक है। अगर आपके पास मास इंक्रीज करता है तो लैम्डा को डिक्रीज होना पड़ेगा। देन यहाँ पे जो प्रोटॉन रहता है आपके पास वो हैवी पार्टिकल है, तो मास ऑफ प्रोटॉन हैवी होगा मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के। देन आपके पास लैम्डा होगा जो इलेक्ट्रॉन का वो ज़्यादा रहने वाला है लैम्डा ऑफ प्रोटॉन के। तो यहाँ पे जो ऑप्शन रहेगा wavelength of electron is greater than, ठीक है, ऑप्शन ए इसका रहने वाला है सही, ठीक है। कि डिपेंडेंसी चेक कर रहे हैं मेरे पास यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, find the maximum frequency of X-ray produced by thirty kilo electron volt, ठीक है। यहाँ पे थर्टी इलेक्ट्रॉन नहीं रहना है, थर्टी किलो वोल्ट रहेगा, ठीक है।
तो यहाँ पे क्या find the maximum frequency of x-ray. तो आपके पास जो एनर्जी होती है उनके पास एनर्जी क्या होता है, एच फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। और जब कोई पार्टिकल, पार्टिकल अपने पास एक्सेलरेट करता है तो वहाँ पे जो एनर्जी होती है उनके पास वो बन जाती है चार्ज और ये पोटेंशियल, ठीक है। अपने पास फॉर्मूला है इलेक्ट-, करंट इलेक्ट्रिसिटी में W equal to Q V, ठीक है। जब इलेक्ट्रॉन अपने पास एक्सेलरेट कर जाएगा तो यहाँ पे एनर्जी आ जाएगा आपके पास, क्योंकि एक्सरे अपने पास कर रहा है एक्सरे, तो एक्सरे के पास इलेक्ट्रॉन रहता है, ठीक है। तो यहाँ बनेगा ये ई बी के बराबर, बी यहाँ पर है पोटेंशियल, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन पे पास यहाँ पे दिया है पोटेंशियल ये वाला चीज़, तो वी अपने पास दिया है थर्टी किलो वोल्ट, तो टेन की पावर माइनस टेन की पावर थ्री वोल्ट, ठीक है। तो एनर्जी अपने पास क्या है E V is equal to H और ये फ्रीक्वेंसी, ठीक है। आपसे फ्रीक्वेंसी पूछा है, देन फ्रीक्वेंसी बनेगा frequency is equal to E V upon H है। इलेक्ट्रॉन मुझे पता है वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस नाइनटीन और वी क्वेश्चन में दिया है थर्टी इंटू टेन की पावर थ्री और एच अपने पास है सिक्स पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, ठीक है। तो इसको हम सॉल्व कर देंगे तो पास है थ्री वन जीरो थ्री टू जा, तो आपके पास से बनेगा वन पॉइंट सिक्स है, इसके पॉइंट से कट कर रहा है तो बनेगा सिक्सटीन अपॉन है ट्वेंटी टू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, टेन की पावर यहाँ बन जाएगा फोर, थ्री इसका देन इसका और इंटू टेन की पावर माइनस थर्टी फोर, ठीक है। इसको अगर आप सॉल्व करते हो टू वन जा टू है, टू एट जा सिक्सटीन है, तो आपके पास बनेगा कुछ जीरो पॉइंट है जीरो पॉइंट सेवन चल रहा है, तो आपके पास ऑप्शन चलेगा ऑप्शन ए सही, ठीक है। इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, तो अप्रोक्सीमेट आंसर लेके चल रहे हैं तो सेवन पॉइंट टू फाइव रहेगा आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया the, the photoelectric cut off voltage in a certain experiment is one point five, ठीक है। वापस वोल्टेज गिवन दिया है one point five, what is the maximum kinetic energy पूछा है, ठीक है। तो अपने पास फॉर्मूला रहता है काइनेटिक एनर्जी का, एनर्जी मान लेते हैं ई इज इक्वल टू था ई और ये पोटेंशियल, यहाँ पे ई मेरे पास दिया है वन पॉइंट सिक्स होता है electron minus nineteen, V question पे दिया है वन पॉइंट फाइव, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अपने पास आंसर, आंसर आ जाएगा कुछ ये सिक्सटीन और फिफ्टीन है तो सिक्स फाइव जा थर्टी एट है और ये सिक्स और ये वन जीरो सिक्स एट फोर्टीन है और ये ट्वेंटी फोर को चल रहा है, ठीक है। तो आपके पास रहेगा ट्वेंटी फोर है तो two point four zero into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है। ऑप्शन पे दिया है अपने पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आंसर, तो डिवाइड कर देंगे वन पॉइंट सिक्स से, तो आपके पास ये बनेगा two point four zero into ten की पावर माइनस नाइनटीन अपॉन पे one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, पावर्स कट करा है सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन, ठीक है। एंड ट्वेंटी फोर अपॉन ये दिया है सिक्सटीन, तो आपके पास आ जाएगा ये एट, ठीक है। एट बैलेंस बच रहा है, देन आपके पास एट पॉइंट डलेगा, आपके पास ज़ीरो है तो सिक्सटीन फाइव जा, तो आपके पास रहेगा one point five electron volt answer, ठीक है, क्योंकि सिक्सटीन फाइव के पास एट्टी रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, an electron is accelerated through potential difference one fifty the wavelength, ठीक है। तो लैम्डा अपने पास क्या रहता है twelve point two seven upon under root V, V question में दिया है ट्वेल्व पॉइंट टू सेवन है, वी दिया है वन फिफ्टी अंडर रूट में ट्वेल्व पॉइंट टू सेवन, और आपके पास जो वन फिफ्टी रहता है उसकी वैल्यू होती है ट्वेल्व पॉइंट फोर सेवन का अप्रॉक्स। देन आपके पास आंसर आएगा जीरो पॉइंट नाइन नाइन कुछ चलेगा नाइन एट, ठीक है। देन अप्रॉक्स में लेने पर आपके पास का आंसर आ जाएगा, एंगस्ट्रॉम दिया तो वन एंगस्ट्रॉम के अप्रॉक्स, ठीक है, वन एंगस्ट्रॉम, तो आपके पास आंसर होगा वन एंगस्ट्रॉम। अप्रॉक्स में करेगा उन पास चीज़ें, तो जीरो पॉइंट नाइन है तो वन एंगस्ट्रॉम, ठीक है। ये डायरेक्ट अपने पास फॉर्मूला रहता है, ठीक है। Thank you for watching. Video अगर सही लगता है then like share and subscribe करें। और मैंने हर क्वेश्चन पे अपने पास अप्रॉक्सीमेटली ये चीज़ें, ठीक है। जब आपके पास कैलकुलेशन लेंथ ही रहता है देन आप चीज़ें अप्रॉक्सीमेटली ले सकते हो। जब ऑप्शन बहुत दूर दूर रहता है अपने पास, ठीक है, देन आप इसको यूज़ कर सकते हो इस मेथड्स को, ठीक है। Thank you.